इस साल होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी और टीडीपी का गठबंधन हो सकता है। आंध्र प्रदेश के बंटवारे के बाद के विशेष दर्जे की मांग को लेकर 2018 में बीजेपी से नाता तोड़ने वाले नायडू बीजेपी के साथ चुनावी समझौते के इच्छुक हैं। पर चंद्रबाबू से गठबंधन बीजेपी के लिए क्या होगा घाटे का सौदा? तेलंगाना में भाजपा ने चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी के साथ गठबंधन करने का फैसला किया है, जिससे स्थानीय नेताओं में असंतोष फैल गया है। उनके मुताबिक टीडीपी के साथ चंद्रबाबू नायडू का गठबंधन बीजेपी के लिए आत्मघाती होगा और बीजेपी दोनों राज्यों में गिर जाएगी। विशेष रूप से तेलंगाना में तेजी से उभरती पार्टी को भारी नुकसान होगा, क्योंकि चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी अलग तेलंगाना के गठन का विरोध कर रही थी। बीजेपी को तेलंगाना से भी काफी उम्मीद है, लेकिन तेलंगाना में टीडीपी की गिनती नहीं है। 2018 में विधानसभा चुनाव में टीडीपी ने महज तीन फीसदी वोटों के साथ तीन सीटों पर जीत हासिल की थी। ऐसे में अगर तेलंगाना में टीडीपी को सहयोगी बनाया जाता है तो बीजेपी भी गिर जाएगी। आंध्र में टीडीपी के साथ गठजोड़ से बीजेपी को फायदा होगा, लेकिन उससे सत्ता में लौटने की संभावना नहीं है। इन परिस्थितियों में उनका विचार है कि भाजपा को चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी के साथ गठबंधन से बचना चाहिए। Bureau report, GSTV.